हेलो फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स आज का टॉपिक है the girl who can जिसे अमा अटा आइडू के द्वारा लिखा गया है, जो एक फीमेल राइटर हैं, जिनका जन्म 1942 ईस्वी में हुआ था। ये जो शॉर्ट स्टोरी है the girl who can जिसे पब्लिश करवाया गया है उन्नीस में और इसका सेटिंग रखा गया है हसोटजी में। तो चलिए कहानी को स्टार्ट करने से पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं ताकि कहानी समझने में हमें आसानी हो। तो हमारा पहला कैरेक्टर है एडजोआ, जो एक सात साल की छोटी बच्ची रहती है, जो हमें यह कहानी सुनाती है। सेकंड कैरेक्टर है नाना, जो एडजोआ की दादी माँ रहती है, और थर्ड कैरेक्टर है मियामी, जो एडजोआ की माँ रहती है। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। एडजोआ नाम की एक सात साल की छोटी बच्ची, जिसके पैर बहुत दुबले पतले थे और लंबे थे, जिस वजह से उसके घर में अक्सर चर्चा हुआ करता था कि यह आगे जाकर सही रूप से विकसित नहीं हो पाएगी, शारीरिक रूप से। यह सही रूप से बच्चे को जन्म नहीं दे पाएगी, बच्चे का पालन पोषण नहीं कर पाएगी और यहाँ तक कि यह अपने शरीर का वजन भी सही रूप से नहीं ढो पाएगी। इस चीज़ की चिंता हमेशा इसके परिवार वालों को लगी रहती थी। इसके साथ साथ इसकी जो दादी माँ थी नाना, वो कहा करते थे कि अडजुआ को स्कूल जाने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उस वक्त लड़कियों के स्कूल जाने का अथॉरिटी नहीं था। बहुत ही कम ऐसी लड़कियां थी जो स्कूल जाया करती थी। इसकी नानी, इसकी जो दादी माँ थी, वो कहा करती थी कि बड़े होकर एडजुआ को तो घर परिवार ही संभालना है, तो फिर इसे स्कूल जाने की क्या आवश्यकता है, यह घर पर ही घर के कामों पर ध्यान दे, अपने सेहत पर ध्यान दे। परंतु इसकी जो माँ रहती है मियामी, वो हमेशा एडजुआ के साथ देती है। वो कहती है कि स्कूल जाना बहुत ज़रूरी है, स्कूल जाने से हम लोग डेवलप्ड होते हैं, विकसित होते हैं, हमारी बुद्धि विकसित होती है, नए नए आइडियाज़ आते हैं। इसके साथ साथ उसकी माँ कहती है कि अगर यदि मैं अपने वक्त में स्कूल गई होती तो मैं भी आज एक अच्छे पोजीशन पर होती, एक अच्छा काम कर रही होती, सिर्फ घरों के कामों में निपट कर नहीं रह जाती। इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम स्कूल जाओ और अच्छे से पढ़ाई लिखाई करो। इसके साथ साथ जो एडजुआ जिस स्कूल में पढ़ती थी उस स्कूल में स्पोर्ट्स का खेल करवाया जाता था, जहां पर वह हमेशा दौड़ में फर्स्ट आती थी। सबसे ताज्जुब की बात यह है कि उसके पैर लंबे थे, दुबले पतले होने के बावजूद भी वो दौड़ में फर्स्ट आती थी। परंतु एडजुआ ने कभी इसके बारे में अपने घर में कभी नहीं बताया। परंतु एक बार एडजुआ के मन में आया कि उसे बता देना चाहिए और उसने आकर बताया कि मैंने अपनी दादी माँ से बताया कि बताई कि मैंने दौड़ में स्कूल में प्रथम स्थान प्राप्त की हूँ, फर्स्ट लाई हूँ। इस पर उसकी जो दादी माँ रहती है नाना, उसे विश्वास नहीं होता है। वो अगले दिन स्कूल चले जाती है एडजुआ की और प्रिंसिपल से बात करती है, पूछती है इसके बारे में, तो प्रिंसिपल कंफर्म कर देते हैं कि हाँ, एडजुआ ने दौड़ में प्रथम स्थान प्राप्त की है। इसके साथ साथ उसे मेडल भी दिया जाता है और वे लोग मेडल को लेकर एडजुआ नाना अपनी दादी माँ के साथ घर वापस आ जाती है। इस वक्त दादी माँ बहुत ज़्यादा खुश थी। वो एडजुआ की बहुत ज़्यादा प्रशंसा करती थी, कर रही थी। वो कह रही थी कि तुम्हारे पैर दुबले पतले होने के बावजूद भी तुमने ये सब कर दिखाया, इसलिए मुझे तुम पर बहुत ज़्यादा गर्व है। वो जो प्राइज़ था, वो जो मेडल था, वो घर लाने के बाद उसकी जो दादी माँ थी वो आसपास के लोगों को दिखाती है, बताती है और एडजुआ की बहुत ज़्यादा प्रशंसा करती। इसके साथ साथ जो दादी माँ थी वो एडजुआ के कपड़े को प्रतिदिन प्रेस करती आयरन से। पहले के जो आयरन हुआ करते थे वो लोहे के कोयला वाला आयरन हुआ करते थे, जिसमें हम लोग कपड़े को इस्त्री किया करते थे। तो प्रतिदिन वह उसके कपड़े को इस्त्री कर कर उसे अच्छे से स्कूल भेजा करती थी। तो अगले दिन मेडल जो था उसे स्कूल भी पहुंचाना था और दादी माँ ने उसे ले जाकर प्रिंसिपल को पुनः वापस कर दिया। अब जो दादी माँ का विचार था वो एडजुआ के प्रति बदल चुका था। उससे अब विश्वास हो चुका था कि एडजुआ भले ही शारीरिक रूप से कमज़ोर है, लेकिन उसके दृढ़ निश्चय की वजह से वह जीवन में जरूर सफल हो पाएगी।